हम लोग एक्सरसाइज 6.3 करने जा रहे हैं जो स्पर्श रेखा और अभिलंब के समीकरण पर आधारित है। तो एक मिनट पहले हम लोग जो दो ही कॉन्सेप्ट है इसमें देख लेते हैं क्या यूज होगा, फिर एक्सरसाइज करते हैं। तो आपका कोई वक्र है y equal to F x जिसका समीकरण आपको दिया हुआ है, ये x एक्सिस y एक्सिस, ये हमारा वक्र का समीकरण है y equal to F x, ये वक्र है। अब हम लोग जब dy by D x निकालते हैं y equal to F x से, तो ये हमारा dy by D x ये स्पर्श रेखा की प्रवणता होती है। अगर इसके वक्र के बिंदु x naught comma y naught हम लोग मान लेते हैं, ये बिंदु, इस बिंदु पे जो स्पर्श रेखा खींची गई है इसकी प्रवणता की बात करी जाए तो इसको हम लोग डिनोट करते हैं d y by d x x naught y naught से, यानी y equal to F x से हम लोग d y by d x निकालेंगे और उसमें x की जगह पे एक्स नॉट वाई की जगह पे why not put कर देंगे, तो ये हमारा स्पर्श रेखा की प्रवणता मिल जाती है वक्र y equal to F x के बिंदु x naught comma y naught पे। तो इसको हम लोग अगर लिखें तो ये हमारा है वक्र y equal to F x के बिंदु x naught comma y naught पर स्पर्श रेखा की प्रवणता। तो सिंपल सा वक्र आपका दिया है, dy by D x निकाली और जिस बिंदु पे आपका प्रवणता पूछा है वो बिंदु आप जो है उसमें dy by D x में पुट कर दीजिए। तो d y by d x x naught y naught वक्र y equal to F x के बिंदु एक्स नॉट वाई नॉट पर स्पर्श रेखा की प्रवणता। अगर स्पर्श रेखा का समीकरण निकालना है तो इसकी प्रवणता जब पता चल गया, ये स्पर्श रेखा इसका प्रवणता हमको पता चल गया d y by d x है, तो स्लोप पता है और बिंदु एक जिस उस रेखा का समीकरण जिसका स्लोप पता हो और वो किसी फिक्स बिंदु से होके जा रही हो तो उसका समीकरण होता है y minus y one equal to m x minus x one. तो स्पर्श रेखा का समीकरण हो जाएगा y माइनस वाई वन यानी y naught equal to m, m की जगह पे हमारा क्या है d y by d x और उसमें d y by d x निकालने पे जो उसमें x naught y naught put करेंगे, y minus y one equal to m x minus x one, ये हमारा हो जाता है स्पर्श रेखा का समीकरण।
सिंपल सा ये हमारा कॉन्सेप्ट है, ये स्पर्श रेखा का समीकरण हो गया किसी वक्र y equal to f x के बिंदु x naught comma y naught पर स्पर्श रेखा का समीकरण। अब जो अभिलंब होता है वो स्पर्श रेखा से 90 डिग्री का कोण बनाता है, इसको अभिलंब बोलते हैं हम लोग। तो अगर हमारा जो एम वन हमारा अगर मान लिया जाए प्रवणता किसकी है, स्पर्श रेखा की, स्पर्श रेखा की प्रवणता है, और एम टू हम लोग माने ये प्रवणता है हमारा अभिलंब का, तो दोनों एक दूसरे से 90 डिग्री का कोण बना रहे हैं, तो m one into m two बराबर होगा हमारा माइनस वन। यानी अभिलंब की प्रवणता की अगर बात करी जाए एम टू, तो ये हमारा होगा minus one upon d y by d x x naught y naught, ये हमारा हो जाता है अभिलंब की प्रवणता, अभिलंब की प्रवणता। अब अभिलंब का समीकरण हम लोग आसानी से लिख सकते हैं, simple y minus y naught equal to slope. अब स्लोप हमारा क्या होगा इसका माइनस वन अपान दिस हो जाएगा, तो minus one upon d y by d x x naught y naught into x minus x naught, ये हमारा हो गया वक्र y equal to f x के बिंदु एक्स नॉट वाई नॉट पर अभिलंब का समीकरण। तो यही कॉन्सेप्ट आपका यूज होगा कि अगर वक्र y equal to f x दिया है तो आप d y by d x निकालें और उसमें x naught y naught put कर देंगे तो उस बिंदु x नॉट वाई नॉट पर उस स्पर्श रेखा की प्रवणता मिल जाएगी और उसका समीकरण आप निकालना चाहते हैं तो प्रवणता मिल गया और बिंदु एक्स नॉट वाई नॉट से पास हो रही है तो y minus y naught equal to m x minus x naught, ये हमारा समीकरण हो जाएगा स्पर्श रेखा का। ऐसे अभिलंब का भी निकाल लेंगे। यही दो कॉन्सेप्ट हम लोगों का यूज होगा एक्सरसाइज 6.3 पूरे चैप्टर में, तो एक एक करके हम लोग करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि वक्र y equal to three x के पावर फोर माइनस फोर एक्स के x इक्वल टू फोर पर स्पर्श रेखा की प्रवणता ज्ञात कीजिए। तो जो पहले कॉन्सेप्ट लगेगा हम लोग यहाँ पे थ्योरी जो है यूज होगा वो लिख लेंगे। ये अगर x एक्सिस, ये y एक्सिस और ये हमारा कोई वक्र y equal to f x है, तो इसके किसी बिंदु x नॉट वाई नॉट पे जो हमारा ये स्पर्श रेखा इसको बोलते हैं, ये स्पर्श रेखा है, तो d y by d x जो हम लोग निकालें और उसमें x की जगह पे एक्स नॉट, वाई की जगह पे वाई नॉट निकाल दें, पुट कर दें, तो यही हमारा हो जाता है स्पर्श रेखा की प्रवणता।
सिंपल सा कॉन्सेप्ट। तो वक्र हमारा दिया है और बिंदु x इक्वल टू फोर पे स्पर्श रेखा की प्रवणता चाहिए, तो सिंपल सा हम लोग d y by d x निकालेंगे। y equal to three x के power four minus four x, ये हमारा वक्र का समीकरण है। तो d y by d x यानी डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो थ्री इंटू एक्स के पावर फोर का हो जाएगा फोर एक्स के पावर फोर माइनस वन, क्योंकि एक्स के पावर एन का डिफ्रेंसिएशन एन एक्स के पावर एन माइनस वन, तो माइनस फोर इंटू वन, तो d y by d x हमारा हो गया twelve x cube minus four. अब हमको चाहिए x इक्वल टू फोर पे स्पर्श रेखा की प्रवणता, तो d y by d x at x equal to four, तो जो d y by d x हमारा आया उसमें x इक्वल टू फोर रख देंगे, तो फोर क्यूब माइनस फोर, तो this equals to four into, अच्छा इसमें अगर हम लोग फोर कॉमन कर लें तो ट्वेल्व इंटू ये फोर का स्क्वायर माइनस वन, तो this equals to four into twelve into sixteen minus one, तो दिस इक्वल्स टू आपका हो जाएगा फोर इंटू सिक्सटीन बत्तीस दो हासिल तीन सोलह कम सोलह तीन उन्नीस माइनस एक, एक सौ इक्यानवे गुणे चार, ये हमारा हो गया एक सौ इक्यानवे गुणे चार, ये चार एकम चार छः सात सौ चौंसठ ये हमारा आ गया। तो वक्र के x इक्वल टू फोर पे जो स्पर्श रेखा की प्रवणता हमारी हो गई ये सेवन सिक्सटी फोर। तो स्पर्श रेखा की प्रवणता जो हमको चाहिए वो सेवन सिक्स फोर आ गया। सिंपल सा क्वेश्चन था एकदम। आप d y by d x निकाल लें और उसमें जो एक्स वाई की वैल्यू दी हुई है जिस बिंदु पे प्रवणता चाहिए वो पुट कर दो आराम से। दूसरा क्वेश्चन, वक्र y equal to x minus one upon x minus two और दिया है x not equal to two के x इक्वल टू टेन पर स्पर्श रेखा की प्रवणता ज्ञात कीजिए। अब इसमें x इक्वल टू टेन पे स्पर्श रेखा की प्रवणता ज्ञात करना है तो d y by d x हम लोग निकालेंगे सबसे पहले, तो y equal to x minus one upon x minus two, तो डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो d y by d x equal to बटा में जो होता है उसका डिफ्रेंसिएशन करने के लिए हर इंटू अंश का डिफ्रेंसिएशन माइनस अंश इंटू हर का डिफ्रेंसिएशन, अपॉन जो हर होता है उसका स्क्वायर कर देते हैं। तो d y by d x equal to x minus two into, अब x का डिफ्रेंसिएशन वन हो गया और वन का differentiation zero into x minus one into x का डिफ्रेंसिएशन वन और टू का zero upon x minus two का whole square, this equal to x minus two minus x minus one. तो ये हमारा हो जाएगा x माइनस टू और माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus x plus one upon x minus two का होल स्क्वायर। तो ये हमारा हो गया d y by d x equal to x x ख़त्म हो गया minus one upon x minus two का होल स्क्वायर। अब हमको चाहिए x इक्वल टू टेन पे स्पर्श रेखा की प्रवणता, यानी d y by d x की value at x equal to ten. तो जो हमारा ये वैल्यू आया है उसमें x equal to ten put कर देंगे तो ये माइनस वन अपान एट का square this equals to minus one upon sixty four. तो जो स्पर्श रेखा की प्रवणता जो हमारी आ गई वो minus one by sixty four. ये हमारा हो गया सेकंड क्वेश्चन। तीसरा हम लोग देखते हैं। तीसरा हमारा है कि वक्र y equal to x cube minus x plus one की स्पर्श रेखा की प्रवणता उस बिंदु पर ज्ञात कीजिए जिसका x निर्देशांक टू है। सिंपल सा बात है, x equal to two, x निर्देशांक टू है तो y इक्वल टू हमारा है वक्र का समीकरण x cube minus x plus one. तो d y by d x आप निकालेंगे तो इसको डिफ्रेंसिएशन करें three x square minus one. तो d y by d x हमको चाहिए x इक्वल टू टू पे, तो इसमें x equal to two put कर दें तो थ्री इंटू टू का square minus one equal to three into four minus one, ये आ गया इलेवन। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा ख़त्म हो गया। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। वक्र y equal to x cube minus x three x plus two की स्पर्श रेखा की प्रवणता उस बिंदु पे ज्ञात कीजिए जिसका x निर्देशांक थ्री है। ये भी simple, y equal to x cube minus three x plus two, differentiation करिए यानी d y by d x equal to three x square minus three, और d y by d x हमको चाहिए स्पर्श रेखा का स्लोप जहाँ पे x निर्देशांक थ्री है तो x इक्वल टू थ्री इसमें पुट करेंगे तो थ्री का स्क्वायर माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन माइनस थ्री यानी ट्वेंटी फोर। तो ये हमारा हो गया twenty four. Question number four ख़त्म आपका।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, वक्र y equal to a sine cube theta and x equal to a cos cube theta के theta equal to pi by four पर अभिलंब की प्रवणता ज्ञात कीजिए। तो हम लोग जानते हैं कि स्पर्श रेखा की प्रवणता और अभिलंब की प्रवणता का गुणनफल माइनस वन होता है। तो सिंपली हमारा जो वक्र दिया है y equal to a sine cube theta and x equal to a cos cube theta. तो d y by d x हमको निकालने के लिए d y by d x जो हमारा होगा ये होगा d y by d theta upon d x upon d theta. तो अब दोनों हम लोग निकालते हैं तो y इक्वल टू है हमारा a साइन क्यूब थीटा, तो d y by d theta यानी थीटा के सापेक्ष डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो साइन क्यूब का हो गया three sine square theta into sine theta का डिफ्रेंसिएशन हो गया कॉस थीटा, और x इक्वल टू है हमारा ए कॉस क्यूब थीटा, तो d x by d theta ये हमारा हो गया a into three cos square theta into minus sine theta. अब हम लोग डिवाइड करेंगे तो d y by d x हमारा जो हो गया, इसको हम लोग समीकरण नंबर एक कह लेते हैं, इसको समीकरण नंबर दो। तो एक में दो से भाग करने पर तभी हमारा आएगा, तो d y by d theta upon d x by d theta. तो इसकी वैल्यू कितना है three a sine square theta cos theta, और इसकी वैल्यू है three a cos square theta into minus sine theta. तो थ्री ए थ्री ए खत्म हो गया, एक साइन थीटा खत्म हो गया, एक cos theta sine theta upon cos theta यानी माइनस टेन थीटा, माइनस यहाँ पे है और three a three a cancel हो गया। तो d y by d x हमारा आ गया माइनस टेन थीटा। अब theta equal to pi by four, अगर हम लोग इसमें theta equal to pi by four रख दें तो ये हमारा स्लोप पता चल जाएगा theta equal to pi by four पे, तो ये minus tan pi by four और इसकी वैल्यू हो जाएगी टेन पाई बाई फोर की वैल्यू वन, तो इसकी वैल्यू हो गई माइनस वन। अब माइनस वन हमारा ये क्या है, ये स्पर्श रेखा की प्रवणता है, स्पर्श रेखा की प्रवणता। हमको चाहिए अभिलंब की प्रवणता, तो हम लोग जानते हैं अभिलंब माना अभिलंब की प्रवणता यम है, माना अभिलंब की प्रवणता m है, तो हम लोग जानते हैं स्पर्श रेखा की प्रवणता गुणे अभिलंब की प्रवणता माइनस वन होती है, तो m इंटू स्पर्श रेखा की प्रवणता माइनस वन है और दोनों का गुणनफल क्या होगा माइनस वन, तो m की वैल्यू यहाँ से आ गई आपका वन, यानी जो अभिलंब की प्रवणता है ये वन है।
क्वेश्चन नंबर फाइव आपका ख़त्म हो गया। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स हम लोग करते हैं, x equal to one minus a sine theta और y equal to b cos square theta के theta equal to pi by two पर अभिलंब की प्रवणता ज्ञात कीजिए। पिछले क्वेश्चन जैसा है, x इक्वल टू हमारा दिया है one minus a sine theta and y equal to आपका दिया है बी कॉस स्क्वायर थीटा। तो डी वाई बाई जो डी एक्स हमारा जो होगा वो d y by d theta upon d x upon d theta. तो यहाँ से हम लोग d y by d theta अगर दोनों का थीटा के सापेक्ष डिफ्रेंशिएशन करें तो बी और कॉस स्क्वायर का हो गया टू कॉस थीटा और कॉस थीटा का हो गया माइनस साइन थीटा। और x इक्वल टू है हमारा one minus a sine theta, तो d x by d theta आपका हो जाएगा वन का डिफ्रेंशिएशन जीरो और ए इंटू साइन का डिफ्रेंशिएशन कॉस थीटा, तो this equals to minus a cos theta. इसको समीकरण नंबर एक, इसको समीकरण नंबर दो। तो d y by d x हमारा हो जाएगा, समीकरण एक में दो से भाग दे देंगे, यानी d y by d theta upon d x by d theta equal to ये हमारा क्या है two b cos theta into minus sine theta d y by d theta और यह है माइनस ए कॉस थीटा। तो कॉस थीटा कॉस थीटा हमारा ख़त्म हो गया और माइनस माइनस भी ख़त्म हो गया, two b by a into sine theta. ये हमारा d y by d x हो गया, two b by a sine theta. अब theta equal to pi by two पे हम लोग अभिलंब का प्रवणता चाहिए तो पहले स्पर्श रेखा की प्रवणता निकाल लेते हैं, d y by d x और theta equal to pi by two. तो theta equal to pi by two इसमें रखेंगे तो two b by a sine pi by two. तो साइन पाई बाई टू मतलब साइन नाइन्टी और साइन नाइन्टी की वैल्यू वन, तो ये आ गया हमारा टू बी बाई ए, यानी theta equal to pi by two पर स्पर्श रेखा की प्रवणता हमको पता चल गया टू बी बाई ए, स्पर्श रेखा की प्रवणता पता चल गया टू बी बाई ए। अब हम लोग जानते हैं कि स्पर्श रेखा की प्रवणता गुणे अभिलंब का प्रवणता हमारा माइनस वन होता है, तो इसको लिख लेंगे कि स्पर्श रेखा की प्रवणता, क्योंकि दोनों एक दूसरे पे नब्बे होते हैं, स्पर्श रेखा की प्रवणता गुणे अभिलंब की प्रवणता ये हमारा होता है माइनस वन। तो स्पर्श रेखा की प्रवणता हमको पता है ये क्या है two b by a into अभिलंब की प्रवणता माइनस वन। तो यहाँ से हम लोग अगर पक्षांतर करें तो अभिलंब की प्रवणता हो जाएगी, ये हमारा ए जाएगा गुणा में तो minus a by two b, यही हमको चाहिए था। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया आपका। अब क्वेश्चन नंबर सेवन है, वक्र y equal to x cube minus three x square minus nine x plus seven पर उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखाएं x अक्ष के समांतर हैं। स्पर्श रेखाएं x अक्ष के समांतर हैं, इसका मतलब क्या होता है, अगर स्पर्श रेखा आपका x अक्ष के समांतर होगा तो देखिए x एक्सिस हो गया, ये y एक्सिस, तो ये कोई वक्र आपका है, तो अगर इस पे स्पर्श रेखा आपने खींचा और ये x अक्ष के समांतर है तो जो प्रवणता होगा ये हमारा क्या होता है, tan थीटा x अक्ष के साथ जितना कोण बनाता है, तो यहाँ पे x अक्ष के साथ कोण बनाएगा जीरो डिग्री, तो tan जीरो की वैल्यू जीरो, यानी अगर स्पर्श रेखा x अक्ष के समांतर है तो उसकी प्रवणता होगी जीरो। तो हम लोग लिखेंगे x अक्ष के, ये x अक्ष के समांतर स्पर्श रेखा की प्रवणता ये क्या होगा, जीरो होगा। एकदम श्योर बात है कि अगर किसी भी बिंदु पे स्पर्श रेखा अगर x अक्ष के समांतर हो गई तो उसकी जो प्रवणता आनी चाहिए वो शून्य होनी चाहिए। तो यहाँ पे क्या दिया है, स्पर्श रेखाएं x अक्ष के समांतर है, यानी प्रवणता यहाँ पे दिया हुआ है, प्रवणता जीरो है और बिंदु हमको ज्ञात करना है। तो y equal to x cube minus three x square minus nine x plus seven, तो अगर d y by d x हम लोग निकालें, डिफ्रेंसिएशन करें, three x square minus six x minus nine. अब हमारा दिया है प्रवणता क्या है, जीरो है। उन बिंदु को ज्ञात करना है जहां प्रवणता जीरो है, तो प्रवणता बराबर जीरो, तो यानी three x square minus six x minus nine equal to zero, three common कर लें तो x square minus two x minus three equal to zero, x square minus three x plus x minus three equal to zero, x x minus three plus one x minus three equal to zero implies यहाँ से एक ब्रैकेट में हमारा एक्स माइनस थ्री, एक ब्रैकेट में x plus one equal to zero, यहाँ से आपका आ गया x equal to three and x equal to minus one. दो वैल्यू पता चल गई, x इक्वल टू थ्री और x equal to minus one पे हमारा प्रवणता जीरो होगा। तो x इक्वल टू थ्री रखेंगे तो y की वैल्यू भी पता चल जाएगी। तो y equal to x cube minus three x square minus nine x plus seven में x बराबर तीन रखने पर, x बराबर तीन रखें तो ये हो जाएगा तीन का क्यूब माइनस तीन गुणे तीन का स्क्वायर माइनस नौ गुणे तीन प्लस सात। तो y की वैल्यू हो गई सत्ताईस, माइनस सत्ताईस ख़त्म हो गया और माइनस सत्ताईस प्लस सात ही आ गया आपका माइनस ट्वेंटी। और इसमें x बराबर माइनस वन रखें तो हमारा y equal to minus one का cube minus three into minus one का square minus nine into minus one plus seven. तो y equal to minus one minus three plus nine plus seven. तो y इक्वल टू आपका आ गया नौ सात सोलह और चार आपका घटा दीजिए तो ये आपका बारह। तो जब x इक्वल टू थ्री है तो y इक्वल टू क्या है माइनस ट्वेंटी। तो एक बिंदु हमारा हो गया थ्री माइनस ट्वेंटी और x equal to minus one है तो y इक्वल टू ट्वेल्व। तो ये दो बिंदु हमारे आगे जहाँ पे आपका स्पर्श रेखा x अक्ष के समांतर है, यानी थ्री कामा माइनस ट्वेंटी और माइनस वन कामा ट्वेल्व। यानी हम लोग लिख सकते हैं कि बिंदु थ्री कामा माइनस ट्वेंटी और माइनस वन कामा ट्वेल्व पर स्पर्श रेखा एक्स अक्ष के समांतर है।